गुट इवनिंग बच्चों पिटा लास्ट PS3 में हमने 11 के दो चैप्टर्स कवर किये थे आज 12 के दो चैप्टर्स PS4 में हमें कवर करने हैं और शुरुआत करेंगे चैप्ट कररेंगे के रहें आपके सामने पहले है रीड कॉंस्ट क्या होगा जिसकी हाफ लाइफव 480 सेकिंड है simple सा सवाल है बिटा half life दी है rate constant के पूछा है formula होता है 0.6932 upon t half और t half बिटा आपको किता दिया है 480 बस इसे solve कर लेना है उमीद है आप इसे solve करेंगे ये value आप किया जाएगी बिटा 1.44 into 10 to the power minus 3 per second ये है दूसरे पर आईए decomposition of activated complex into products is देखे कैसे बनता था activated complex transition steward theory ये होती थी यदि हम A2 प्लस B2 की reaction कराएं तो पहले हमें energy देनी पड़ती थी यानि एक endothermik step होती थी कुछ ऐसी A और A के बीच में bond तूटेगा B और B के बीच में bond तूटेगा जबकि A और B के बीच में bond का formation होगा ऐसे करके इसके बीच में bond का formation होगा अगली step पे आ जाईए ये क्या बन गई आपकी transition state अगली step में जो bond तूटने होते हैं वो तूट जाते हैं जो बनने होते हैं वो बन जाते हैं प्रोसेस होती है exothermik end product मिलता है twice AP तो ये बीचा आपकी reaction आपके सामने है तो हम ये कहते हैं कि formation of transition state कैसा होता है endothermik formation of transition state endothermik है लेकिन decomposition exothermik होता है हमेशा decomposition activated complex का exothermik process होती है आगे बढ़ते हैं question number 3 और question number 4 ये रहे आपकी screen क्या रहा है rate of a reaction can be expressed by the following rate सामने लिखा है पिटा आपको rate बराबर दिया गया है k into concentration of a का square into concentration of b ये rate है पिटा करेफ concentration of a increase three times यदि a की concentration को कित्ता कर दिया जाए 3 गुना यानि 3 a का square हो गया b को दुगना कर दिया यानि 2 b हो गया into k हमने ये change किया एक काम करते बिटा 3 का square 9 होता है और 2 18 इसे बाहर ले आईए तो 3 का square into 2 18 अंदर क्या बचा a square b और कौन बचा k ये क्या है पुराना rate नया rate कित्ता हो गया 18 गुना जादा 18 times जादा हो जाएगा नया rate next आईए what is the time required for a first order reaction to be 99% complete as compared to 90% क्या रहा है बताईए T 99% 90% के compare में कित्ता होगा सीधा relation होता है 90% का दुगना होता है T 99 तो time taken is double जो आपका time लगेगा 99 में 90% का बिटा कित्ता लगेगा दुगना time लगेगा double time लगेगा हम इसे derive कर सकते हैं पर direct relations होते हैं बिटा तो मिने direct use करेंगे इससे हमारा time बचे जाएगा आगे बढ़ जाते हैं question number 5 question number 6 half life period first order reaction का 60 minute दिया हुआ है what will be the percentage will be left after 20 two four zero minutes अब ये बताइए आपको T half कित्ता दिया है 60 minute तो बताइए यदि हमारे पास 240 minutes हैं 240 minutes में कितने T half हो गए divided by 60 तो बराबर 4 T half क्या इतनी बात समझ में आती है अब हम ऐसे बोलते थे ना देखो 100 था बिटा पहले T half के बाद यानि पहले 60 के बाद 50 अगले T half के बाद 25 फिर अगले T half के बाद 12.5 और फिर अगले T half के बाद 6.1 यानि पहली half life दूसरी तीसरी चौथी के बाद 6.12 समझ में आया 6.25 तो यह आप का अंसर होगा 6.25 4 half life के बाद कितना बचेगा फिर आए यदियम concentration of reactant को X बढ़ा दे तो करें rate constant पे क्या फर्क पड़ेगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा बिटा rate constant केवल केवल और केवल temperature और catalyst पर depend करते हैं बाकी चीजों पर depend नहीं करते यह रहा question number 7 और 8 आपके साब rate of reaction is doubled for every 10 degrees Celsius इसका मतब 10 degrees Celsius बढ़ाने पर rate दुगना हो गया तो temperature coefficient यानि theta की value बराबर हो गई दो यह कहलाता है temperature coefficient अब कहा रहा है बताईए increase in rate as result of temperature rise from 10 degree to 100 degree will be किता बढ़ जाएगा rate of reaction तो मैं ऐसे पढ़ते थे कि R new जो नया होगा higher temperature वाला वो बराबर होता था R old यानि lower temperature into theta की power N now what is N here N होता था विटा change in temperature यानि delta T divided by 10 अब temperature बताईए 10 degree से 100 किया किता बढ़ाया 90 upon 10 यानि किता बराबर आगया 9 खत्र theta 2 है तो बताईए नया rate पुराने rate का कितने गुना हो जाएगा तो R old multiplied by theta यानि 2 की power 9 बराबर आगया 512 times of R old यानि पुराने से 512 गुना जादा यह रहा कुश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च क्या समझ में आया बिटा सीधा formula लगाया थीटा निकाला temperature coefficient R new बराबर R old into थीटा की power The addition of catalyst during a chemical reaction किसे alter करता है activation energy को क्योंकि catalyst add करने पर threshold energy barrier नीचे आ जाता है जिससे activation energy कम हो जाती है और activation कम energy होते ही rate of reaction बढ़ जाता है हमेशे आगे आते हैं question number 9 rate of a first order reaction 0.4 है 10 second पर और 0.03 है 20 second पर after the initiation of reaction the half life period of reaction देखिए हम मान लेते हैं कि यह जो आपके सामने है initial moles दिये गए है जब 10 है तो 4 यह initial moles उस समय है और जब 20 है तो moles बचे किते हैं 0.3 बचे हैं तो भी question को ऐसे कर सकता हूं ध्यान दीजे कर दिए हमारा formula होता है बीटा k equals to 2.303 divided by t अब बता है यह ती कैसे देंगे t यहाँ से शुरू करेंगे इसे मान लूँगा initial इसे मान लूँगा final तो 10 से 20 हुआ यारी temp टी हुआ temp into log initial किता है बीटा 0.04 finally बचा किता है 0.04 पक्का यह बराबर किता आगे थोड़ा solve कर लेता हूँ 2.3 divided by 10 देशमला बटा दीजे log 4 by 3 log 4 की value बताए किती होती है बीटा it is 3 into 2 2 log 2 यह हो गया 0.6 और log 3 की value होती है 0.48 तो यह बराबर आगया 2.3 upon 10 into 1 sorry 0.12 हमसे क्या पूचा है हमसे पूचा हाफ लाई बताएगे तो what will be your half life half life बराबर होती है 6.6932 divided by k और k की value है 2.3 नीचे 10 था ऊपर चला गया into 1.2 sorry 0.2 मैं बार बार 1.2 लिग दीता हूँ पस इस से solve करना है ठीक है ठीक भाई इस दशम्लब को दी मैं यहां लगा दू तो 10 अड़ गया किती बार गया approximate तीन बार तो value आ गई 3 upon 0.12 दशम्लब बटा दिया 2 0 बढ़ गए अब solve कर देते हैं कितना है कि बताना है 12 से solve कर रहा हूँ 12 दुनी 24 36 approximate 25 है कोई 25 समझ्मिया है कैसी कि है इसे मैंने initial मान लिया इसे मैंने final मान लिया और यही amount सहा पर इस्तिमाल करणा क्लियर है question चली थोड़ा आगे बढ़ जाते है question number 10 rate of a reaction doubled when its temperature change इता activation energy arhenius equation याद भीटा आपको क्या थी arhenius equation it is log k2 upon k1 यह rate भी लिख सकते हैं याद रखेगा ठीक है log k2 upon k1 ठीक किसके बराबर होता था याद करिये ea activation energy upon 2.303r t2 minus t1 upon t1 t2 यह formula है अब बदाईए दुगना हो रहा है rate इसका मतरब k2 2 k1 1 तो यह हो गया log 2 equals 2 ea upon 2.303r t2 minus t1 t2 किता है 310 minus 300 यानि 10 upon t1 into t2 यह ले भई थोड़ा shuffle कर देता हूँ 0 से 0 काट देता हूँ ठीक है log 2 की value आपको पता है विटा कितनी तो यहाँ से हैपन क्या निकाल देते हैं ea बराबर किता हूँ तो ea बराबर किता है log 2 की value 0.3010 into 2.3 into r की value किसमें रखनी है किलो जूल में यानि 8.31 into 10 to the power minus 3 into 31 into 300 बस इसे solve कर लीजिए और जब आप इसे solve करेंगे आपका अनूसर 50 के आसपास आ जाएगा 53.6 solve कर लीजिए and get your answer समझ में आया बिटा आरहीनियस equation को use किया है values put up कर दी है केवल solve करना बाकी है वो आप कर ले question number 11 पर आईए 75% देखिए 75% ये बराबर होता था 2 into t half यानि t 50% याद है तो यहाँ से ये बराबर किता दिया है बिटा आपको 100 तो यहाँ से आपका t half यानि t 50% बराबर आ गया परचास अब ये बताईए कि आपको याद t 87.5 में कित्ता लगता था 3 into t half यानि 3 into 50 यानि 150 परचास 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 पहले मैंने t half निकाला बिटा फिर उसे t 87.5 में कित्ता समय लगता है ये relations आप पर लिखे हैं गानिटिक्स ने पढ़े थे आप ने ये कुछ यादा है t 93.3 के अप्रॉक्सीमेट होता था t 99 6.64 होता था t 99.9 10 times होता था याद दिला दू ऐसे पढ़ा था ना t 60 बराबर कित्ता 4 by 3 into t half ऐसी होता था ना t 75 या t 3 by 4 पर स्थी कह सकते हैं बराबर कित्ता होता था था बिटा 2 into t half t 87.5 बराबर 3 into t half t 90 बराबर 3.3 into t half t 99 6.64 t 99.9 10 into t half के बराबर यहाँ पर आजएए बताईए सबसे पहले t half तो पताईए t average बराबर कित्ता होता है 1.44 into t half अब बताई t 3 by 4 यानि t 75 percent बराबर कित्ता होता है 2 into t half तो सबसे ज़्यादा कौन हो गया ये 2 t half फिर कौन हो गया t average सबसे कम t half आंसवर हो गया पहला बहिए t 3 by 4 यानि 75 percent 2 t half के बराबर है t average 1.4 t half के बराबर हो t half तो t half है तो आप का आंसवर हो गया पहला आगे बढ़ते हैं question number 13 question number 14 करे decomposition of a hydrocarbon follows the equation ये की equation दी है आपको यादो आपने आ रही ही निया से equation पड़ी थी k equals to a into e की power minus ea upon rt अब देखिए जो a है ये तो ये दिया है और e की power minus ea upon rt ये दिया है तो t ये Kelvin लिखा है तो t हटा दें तो हमें क्या मिला minus ea upon r बराबर minus का 28,000 minus 2 बस पर हटा दिया 28,000 पूछा क्या गया ea पूछा गया है तो ea बराबर कित्ता हो गया 28,000 multiplied by r की value किसमें उसमें kilojoule में तो r की value 8.31 into 10 to the power minus 3 minus 3 काट दीजिए एक, दो, तीन काट दीजिए 28 को इसमें multiply कर दीजिए यदि यह 30 होता तो 8 यह 24 से नहीं 240 के आसपास काट गये रहा 230 के लिए है कोश्चन आए फिर से समय लेना k equals to a e की पार माइनस e a r t किया a e a हो गया और यह value e की पार माइनस e a r t e a r t की जिए के मैंने रख दिया पर temperature तो यहां भी दिया k upon t खतम होगे e a upon r इतना आ गया e a को solve दिया आगे बढ़ते है next question है rate constant इसका इतना दिया है concentration a इतनी दी है तो आसान सा सवा है यदि आप rate constant को देखें तो rate constant की unit से आपको यह पता चल जाएगा कि एक zero order reaction है बिटा क्या order of reaction इसका किता है zero और zero order reaction के लिए क्या होता है देखो a gives b initial amount a है यह zero है a minus x है यह x time t है तो कह रहा है कि initial concentration 5 m a की दी है तो 20 minute के बाद b की concentration किती है x क्या होगे तो zero order के लिए x बराबर क्या होता है kt यह formula है k दिया है क्या बिल्कुल दिया है k किता दिया है बिटा 0.6 into 10 to the power minus 3 क्या t दिया है हाँ tv दिया है 20 minute यानि 20 seconds में convert करना पड़ेगा 60 से multiply क्योंकि यह per second दिया था खतम हो गया इसी को दिख लीजिए तो मैं लिख देता हूँ 6 दुनी 12 यह हो गया 0.6 into 6 दुनी 12 और 2 0 into 10 to the power minus 3 इसे काट दिजिए 1, 2, 3 12 into 6, 72 यानि 0.7 आंसर पस x बराबर kt क्या आपको दिया है t आपने seconds में put कर दिया solve कर लिया आंसरा question number 15, 16 आपकी स्क्रीन पर यह रहे कह रहा है rate of reaction divide करना सा rate of reaction r dx upon dt बराबर दिया है k into h plus k power n तो यही एन हेविटा order of reaction इसी को कहते न order of reaction इसी को निकाल ला कहते है पी-च में 1 का change किया जाए pH 2 से 1 की जाए 1 का change किया जाए तो बताईए concentration of h i n में कितने का change होगा 10 का 10 का चिंज से एक unit pH change होती है बिटा क्योंकि pH बराबर 1 है तो h i n concentration 10 to the power 1 यानि 10 अब यह बताईए जब आपने concentration में 10 का change यानि 10 गुना कर दिया तो rate कितना हो रहा है rate becomes 100 times तो 10 की power क्या लगाए कि 100 हो जाए दो लगा दे यही 2 क्या होता था order of reaction तो यह बराबर 2 हो गया concentration 10 गुनी करने पर rate 100 गुना तो आरसी लगाए concentration की power लगाई 100 कर दिया तो 10 की power 2 बराबर 100 question number 16 delta H for a reaction is अब देखे यह आपको कैसा दिया है यह हमारी एक्टिवेशन एनर्जी सॉरी तो सॉल्ड एनर्जी होती थी ठीक क्योंकि एंडो थर्मिक है तो इसका मतलब एनर्जी देनी पड़ेगी जादा और मिलेगी कम अब देखे का मैं आपको values दिखा रहू थोड़ी सी यहां से और यहां तक की value यही तो डेल्टा एच कहलाता है यह तो value होगी किसकी बटाएच की अब जड़ा इस पर नज़र डालिए यहां से लेके यहां से लेके यहां तरह यह value होगी एक्टिवेशन एनर्जी की तो देख के बता दीजिए डेल्टा हिएच जड़ा है कि अक्टिविशन एनर्जी यह EA की value बहुत ज़़ादा है डेल्टा ह्की बहुत कम है तो EA जो होगा वो more than होगा देख यह value ज़ादा है यह value कम है वो more than होगा डेल्टा है हो डेल्टा है आपको दिया है केलिए को न्सर होगया लगा समय कितना है twice है 50% यानि T 75% बराबर 2 into T half इसका मतलब order of reaction बराबर यहाँ पर आजा Q के लिए देखना क्या इस line को touch कर रहा है यानि एक निश्चिट time के बाद Q की concentration 0 इसका मतलब concentration 0 का मतलब के Q के respect में reaction का order किता हो गया 0 order तो इसके respect में 1 इसके respect में 0 तो order of reaction बराबर overall चेक कर लेते हैं order of reaction किता होना चाहिए 1 तो अंसर हो गया order of reaction equals to 5 कुछ समय में आया बिटा चलिए दूसरे question पर आ जाते हैं पर उस दिए हैं बिटा चीक है बताइए टी हाफ ए पर depend नहीं कर रहा किसके लिए नहीं करता first order reaction पहला तो first order हो गया तो या तो दूसरा होगा या अब second पर आ जा टी हाफ डारेक्ट्रिली प्रपोरॉशनल टू ए टी हाफ डारेक्ट्री प्रपोर्शनल टू ए कौनसा order 0 order तो पहला first order फ्र्पी जीर का अंसर हो गया इसको देख लिए पीटा ये तो ऐसी निज़ा आ रहे है टी हाफ second के लिए inversely third के लिए inverse का square करते थे ऐसे तो answer हो गया है third आगे बढ़ते हैं मिटा question number 19 और 20 दो last question kinetics के यह रहे आपके साथ चलिए इन question को करते हैं ऐसी देखना ज़र ध्यान से B की concentration constant रखी गई और इसकी concentration को 6 गुना कर दिया गया 156 जा 90 तो rate भी देखिए 18 से 108 यानि 6 गुना हो गया तो concentration 6 गुनी करने पर rate भी 6 गुना तो 6 की power 1 यानि a के respect में order आ गया एक तो a के respect में order आ गया अब b के respect में देखना है बिटा इससे देखिए constant रखा और इसकी concentration को तीन गुना किया तो rate देखिएगा तीन गुना हो गया 18 इंटू 3 चबवन यानि concentration तीन गुनी करने पर rate तीन गुना हो गया तो तीन की power एक यानि इसके respect में भी 1 तो दौनों के respect में order of reaction will be 1 RC ट्रिक लगा दिया ठीक है फिर से देखना इसकी concentration 6 गुनी की गई 15 से 90 यह वानले 6 गुनी की गई तो rate भी देख 6 गुना हो गया इसकी concentration तीन गुनी की गई rate भी 3 गुना हो गया तो 6 गुनी करने पर 6 गुना तीन गुना तीन गुना यानि directly proportional यानि concentration की power 1 concentration की power 1 यानि order of reaction दौनों के respect में 1 हो जाएगा mechanism दी गई है विया rate का expression पूछा है हमेशा याद देखिए rate किसके लिए लिखा जाता है slow के लिए slow कौन सी है यह वाली क्या कोई intermediate आया है reaction को देखिए नहीं A और B दौनों reactants में है तो यह आपका answer हो गया जरूते नहीं पड़ी इसी साथ सो निकल आया single step में पड़का तो यह थे questions बीस chemical kinetics के आईए चलते हैं 21 question of electro chemistry पर यह रहा electro chemistry चली इससे बात कर देता है इसको थोड़ा सा एक side में शिफर दे नहीं होगा चली आईए the limiting molar conductivity दी है इतनी इतनी है the molar conductivity थोड़ा बड़ा कर देता हूं मुझे रखता है आपको भी थोड़ी सी दिक्कत होती होगी पड़ने है थोड़ा बड़ा कर देता है ठीक है चली the molar conductivity of .1m इतनी दी गई है पूछ रहा है at same temperature degree of dissociation यह अलफा पूछ रहा है तो अलफा ब्राबर आपको याद हो तो यह होता है given concentration divided by at in finite dilution clear है ना तो लेमडा तो आपको दिया है concentration वाला कितना 7.8 infinite पर हम निकाल रहेंगे किसे कोल राश्वा से कैसे निकालेंगे कोल राश्वा से किसके लिए निकालना है लेमडा इंफाइनाइट आफ एसिटिक एसिट अब राखो स्रॉस औफ एनाइन्स sources ऑफ टथर यही फॉर्मुला था ना लेंब्ड़ इंफाइन्टा आ एसीटेट% कौन आगया है इंफार्थ हम फार्टउ कोन आ गया है अभी हटा देंगे स्क्रॉड के लिए लेंब्ड़ स्छिक अइस्टिक i find ॉफ हम आ गया mummy माइनस लेमडा इन्फानाइट आफ एनेस यह वैलू रखिए बिटा इसकी वैलू किती दिये बता यह 95 नहीं सौरी 90 90 प्लस यह दिया है 425 माइनस 125 425 से 125 गया 300 और 90 यारी 390 लीजिए यह भी आ गया तो यह किता है 7.8 वो किता है 390 डिवाइड कर दीजिए तो अलफा बराब आ गया किता है 7.8 डिवाइड वाइड भाई 390 सौल करने जार। अलफा बराबर लेमडा गिवन कंसेंट्रेशन अपट लेमडा इंफिनिटी गिवन कंसेंट्रेशन पॉइंट वन पर आपको इतना दिया है इंफिनिटी पर आपने को लाश लास से निकाल दिया वैलू पॉशन निमर सेकेंड में यह तो आसान सा सवाल इसके लिए ट्रिक पड़ी थी हमने यादे आपको क्या ट्रिक थी पेटा है ज्यादा बराबर कम प्लस का जे बराबर के प्लस ज्यादा किसे दिखते थे इलेक्ट्रोनों से याद रखना इसमें कितने इलेक्ट्रोन हैं 2 इसमें एक इसमें तो ज्यादा वाला उपर हो गया तो इलेक्ट्रोन कितने ऊपर वाले में 2 इंट्व एलेक्त्रोन पोटेंशल खिता है इसे इधर यह इढाने इसे तो पॉइंट 5 के खरीब आ जाएगा वह यह पॉइंट 3 4 इमानने 6 8 हो गया 6-8 से 0.15 गटा दिया तो 0.5352 ग्यास पास आगे समझ में आया चलिए आगे बढ़ जाते है Question number 3 और Question number 4 आसान से सवाब 1 Faraday electricity pass की गई है Molten Al2O3 यानि हमारे पास क्या है Al triple positive और किसे पास की गई है CuSO4 यानि हमारे पास क्या है Cu double positive Molten Al2O3 यानि हमारे पास क्या है और इस सब में बिटा आपने किती 1 Faraday यहाँ भी 1 Faraday यहाँ भी और 1 Faraday यहाँ भी लगए अब देखे किता आसान सा सवाल है यदि इसको पूरा neutralize करना है 1 mol तो 3 Faraday चाहिए तो 3 Faraday से 1 mol तो 1 Faraday से 1 by 3 mol Aluminium Yes or No क्या समझ में आता है बिटा यहाँ देखना यह 2 Plus है तो 2 Faraday से 1 mol तो 1 Faraday से आधा ही mol तो आएगा आधा मोल कॉपर फिर से समझना Plus 2 है तो 2 Faraday ने 2 electron चाहिए 2 से 1 आएगा तो 1 से 1 by 2 यह 1 Faraday से 1 पूरा आजाएगा 1 mol तो what will be the mol ratio क्या है बिटा 1 is 2 3 1 by 3 is 2 1 by 2 is 2 1 इस पूरे को 6 से multiply कर दे 2 is 2 3 is 2 6 answer क्योंकि यह हटाने थे तो उन्हें 6 से multiply कर दिया तो answer आगया 2 is 2 3 is 2 6 यह रहा है आपके सामझे आगे बढ़ते हैं बात कर लेते हैं question number 4 के ionization constant दिया है molar conductivity infinite dilution पर दिया है तो करा conductance फिर से वही सवाल ने अलफा बराबर होता है अलफा बराबर होता है lambda at given concentration upon lambda infinity अब क्या आप देखिए आपको यह given है बिटा और यह आप से पूचा है क्या पूचा है conductance of 0.1m solution कित्ती होगी अब आप यह बता दीजिए किवर alpha निकाल लेंगे आप कैसे इसकी मदस से आपने पढ़ा होगा k a equals to c alpha square यह आपने पढ़ा होगा alpha equals to under root k a upon c क्या आपको value given है बिटा k बताइए कित्ता है it is 1.6 into 10 to the power minus 5 divided by concentration कित्ती है 0.01 equals to इसे थोड़ा solve कर रहा हूँ तो उपर वाले को मैं लिख देता हूँ 16 into 10 to the power minus 5 की जगे minus 6 और नीचे कर दीता हूँ 10 to the power minus 2 इसे उपर लिजाएए बिटा तो यह हो जाएगा उपर 10 to the power minus 4 तो यह बराबर आगे 16 का square 4 minus 4 का minus 2 यह value किसकी आगई alpha की तो आपको चाहिए क्या 10 to the power minus 2 multiplied by lambda infinite किता दिया है बिटा 3080 into 10 to the power minus 4 इसे multiply कर दीजे 4 से 404 हो गया 8 into 4 32 यानि 2 आगया 3 remainder 4 तीया 12 और 3 15 तो 1520 into 10 to the power minus 6 बराबर आगया 1.5 into 10 to the power minus 3 1.5 into 9 1.5 into 10 to the power minus कुछ समझ में आया पहले मैंने क्या किया बिटा K equals to C alpha ऐसे alpha निकाला यह formula था यह अवे दिया था यह निकलाया alpha की मतल से यह था question number 4 थोड़े से calculative है कभी-कभी आ जाते exam में बिटा यह physical की 42 question है हम लोग इने कोशिश करेंगे के एक घंटे के अंदर कर ले the metal which is can be used to obtain metallic copper अब दिखें यह simple सा concept होता है कि यदि आपके पास CU++ है तो metal यदि आपने इसके अबब वाली use की तो वो इसे reduce कर देगी copper में और खुद हो जाएगी oxidize ऐसे कर देखें अब सोच के देखें इसके उपर कौन है तो ये तो नीचे है ये भी नीचे ये दोनों उपर है पर sodium के साथ problem ये है बिटा कि जैसे हम sodium को aqueous solution यनि पानी में डालेंगे ये react करना शुरू कर देगी इसलिए हम sodium ना use करके किसे use करेंगे iron तो आप यहाँ पर iron का इस्तेमाल करिए ये iron cu++ को reduce कर देगा cu में क्योंकि इसका reduction potential iron से ज़्यादा है जिसका reduction potential ज़्यादा वो reduce हो जाएगा question number 6 पे आगे the weight of silver displaced by a quantity of electricity which displaced इतने ml of o2 तो हम सीधे सीधे बोलेंगे gram equivalent of silver जितने deposit होंगे उतने ही gram equivalent of oxygen liberate हो तो gram equivalent कैसे निकालते हो w upon e silver का e होता है 108 क्योंकि atomic weight के बराबर होता है valence 1 होती है बिटा इसकी gram equivalent of o2 volume दिया है 5.6 liter यानि छपण सुमेल और इसका equivalent volume होता है 5.6 liter यानि छपण सुमेल ही हो गया ml में कट गया तो w बराबर आगया 108 gram लीजे answer दौनों के gram equivalent बराबर किये w upon e और यहां फार्मूला लगाया volume of oxygen upon equivalent volume of oxygen और oxygen का equivalent volume होता है बिटा 5.6 liter या 5600 ml sorry 5600 ml question बसाद during the electrolysis of molten sodium chloride the time required to produce इतने मोल अब जड़ा देखिए मोल आपको कितने दिये point one zero और chlorine का valence factor कितना होता है बराबर दो सर यह कैसे निकाला आपने ऐसे निकाला बिटा देख यह CL minus है इससे CL2 बनाना है तो यह दो ले लिया तो इसका एक मोल बनाने के लिए कितने electron दो electron lose करने पड़ेंगे तो valence factor हो गया दो तो दौनों चीज मिल गई मोल यह रहा valence factor यह रहा तो gram equivalent of chlorine बराबर हो गए मोल into valence factor और यह बराबर होता है i into t i बराबर कितना है तीन अब यह देशम्बलब नहीं यह बटाए तीन ही लिखा ठीए कि तीन है देशम्बलब नहीं इन्टू टी निकालना है upon 96,500 चल भाई निकाल देते हैं यहां से तो बताएए टी कितना आ गया तो टी बराबर आ गया 96,500 into दशम्बलब दो divided by 3 पर यह जो time आएगा वो seconds में आएगा answer minute में है तो start कर दीजिए solve कर लीजिए बेटा इसे आपका answer आ जाएगा 110 कर लेंगे ना रे 1020102 काट दो ऐसे ठीक अब किता आ गया निचे छेती 18 तो यह बराबर आ गया 965 अपान 18 into दशम्बलब दो जादा हो यह दशम्बलब भी अटा दो 96.5 दो से इसे काट दो तो अप्रॉक्सीमेटी दिन 90 होता तो 11 के आसपास आ जाता कुछ गड़बड हुआ है क्या 9 11 नहीं कच-कुछ गड़बड कर गया बिटा पाया नहीं 96.500 सही लिखा है क्या गड़बड किया है मैंने 2 0 क्यों काटे एक काटना था सौरी बिटा तो इतना आ गया तो ये 110 के करीब आ गया गलती से 2 0 काट गया कि कोई बात नहीं तो कितना आ गया 110 मिनिट क्लियर है अगे बढ़ते हैं क्वोश्चन नम्बर आठ पर एक सलूशन है निकल सलफेट का तो आप जड़ा पोटेंशन लिखेए इसका कैसे लिखेंगे ऐसी तो लिखेंगे ये निकल है प्लस टू और ये चेंज हो गया है किसमें निकल सॉलेड में कितने लेक्ट्रॉंस दो लेक्ट्रॉंस अब बताएए कैसे लिखेंगे इसका पोटेंशन potential ऐसे लिखेंगे, कि E equals to E naught of cell minus 0.059 1 upon 2 log 1 upon Ni plus 2, यह यह न, अब क्या कह रहा है जहां से सुना, यही की वेरू कुछ भी मान लो, जो भी मन करें, अब तुमके बढ़ यह देखना है, इतनी minus हो रही है, बताइए, Ni की concentration, concentration, dilute किया, किता, 10 times, तो इसका किता होगे, dilute का मतलब concentration, 1 by 10, तो यह 10 कहां चला जाएगा, उपर, तो कितना गया, minus का, 0.03, यह 10 कहां चला गया, उपर, log 10 की value 1, तो इतने वोल्ट आपका, decrease हो गया, यह मिली वोल्ट में 1000 से multiply कर दीजिए, तो decrease हो गया, इतना, इसकी concentration को, 1 by 10, dilute 10 ना, तो 1 by 10 कर दो, बस dilute कर दो, 1 by 10, तो 1 by 10 करोगे, 10 ऊपर चला जाएगा, log 10 की value 1 होती है, तो बस इतने वोल्ट डिक्रीज होगे, minus होगे, आगे बढ़ते है, question number 9, किते हैं, molar conductivity of 1M, एथेनोहीक ऐसेड इतनी दी है, and that infinite dilution इतनी है, pH पूछ रहा है, अपको pH के लिए अपने कुछ ही है, HIN concentration, और HIN concentration होती है, C alpha, अब अपने पास C तो है, alpha निकाल ले, alpha बराबर होता है, बिटा भी किती बार पढ़ चुके, lambda at concentration M divided by lambda at infinite, तो concentration 1 M पर 10 दिया है, और infinite पर 200 दिया है, तो alpha बराबर यहीं से निकाल ले, किता है गया, 5 into 10 to the power minus 2, यह alpha की value आ गई, औ बराबर आपने बोली C alpha, और C 1 है, alpha इतना है, तो 1 into 5 into 10 to the power minus 2, तो pH बराबर आ गई, minus log ले लिजिए, 2 minus log 5, log 5 की value 0.7, तो अंसर आ गया 1.3, यह रहा है, आसान सा सवाल था, पहले हमने alpha निकाला, lambda M upon lambda infinity करके, उसके बादा है, चाहिन concentration C alpha निकाला, concentration दीती, alpha निकाला, pH नि find the EMF of cell E naught दिया, फिर से nurse equation लगाईए, nurse equation कहती है कि E of cell वराबर होता है, E naught of cell किता दिया है, 1.05 minus 0.0591 divided by 2 into log, बताईए, यह हो गए आपके product, तो product में निकल, यानि 0.160, यह concentration divided by, reactant कौने AG plus, यानि 2 into 10 to the power minus 2 होगा न भी या, मैं, minus 3 होगा, minus 3, इसका whole square, क्या इतनी बात समझ में आई, solve कर लेते हैं थोड़ा सा, यहां गया 1.05 minus point, यह होगा 0.3 into log, उपर है बिटा, 0.16, नीचे 2 का square होता है, 4 into 10 to the power, उपर ले जा तो हो जाएगा, plus का 6, पक्का, अब solve कर लोगे, इसके 10 to the power 6 को, इसके 4 लिख दो, यह 16 हो जाएगा, 4 चॉक 16 हो गया, तो यह आ गया 1.05 minus, 0.03 into log, अब धियान से दिखना है, मैं क्या करा हूँ, 16 into 10 to the power 4 लिख रहा हूँ, 4 4 जा 16, तो 4 into 10 to the power 4, इसे solve कर लीजिए, अब देखिए, यह value कोई बहुत ज़्यादा तो आएगी ने, थोड़ी स से थोड़ा सा कम कर लीजिएगा, तो 1.05 होगा नहीं, जादा होगा नहीं, थोड़ा कम कर लीजिए, अंसर यह, बाकि आप solve कर लेंगे, इसको solve करना आता है कि नहीं, देख, ऐसे करेंगे, कर देता हूँ, तो इसको क्या रिखेंगे, log a into b, तो इसे रिखेंगे, log 4 plus log 10 to the power 4 याने 4, यह हो गया, log 4 की value होती है, 0.6 तो यह हो गया, 4.6, यदि इस पूरे की जगा, 4.6 रख दीजिए, solve कर लीजिए, answer आगा, क्लियर, कौन सा आगया, 0.91, question number 11, question number 12, screen पर यह रहा है, zinc है बिटा, इसका दिया हुआ है, electrode potential इसका दिया हुआ है, पूछ क्या रहा है, delta G, आपने formula पढ़ा होगा, delta G equals to minus NF, सही है, और E of cell या E not of cell बराबर होता है, SRP, standard reduction potential cathode minus SRP of anode, पढ़ा है, SRP cathode minus SRP of anode, अब देखें का anode cathode कैसे पहचा नहींगी, यहाँ हो रहा है reduction, तो AG तो बन गया cathode, और JIG का बन गया anode, ठिक, तो SRP of cathode किता दिया है, 0.34 दिया है, यह रहा, minus, यह किता दिया है, 0.6 पर यह oxidation potential है, reduction करोंके minus हो जाएगा, तो minus minus plus 0.76 बराबर आगया, 1.1 volt, पूछा किया है बिटा, delta G, तो what is your delta G, minus NFE, तो minus N बराबर किता है, 2 electron है, फेराडे की value, 96,500 हूलाम, into 1.1 volt, solve कर दीजिए, जूल में value आगई, minus का, multiply कर दीजिए, 2.10 to the power 5, पहले, पहले मैंने, E naught सेल लिकाला, cathode का SRP, minus anode का SRP करके, और delta G को स्टो NFE में value रगदी, बस, इतना सा का, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, question number 12, hydrogen gas is made by dipping platinum wire of SCL इतना, and by passing hydrogen around रता ही, oxidation potential किता होगा, सीधा formula होता है, बिटा, oxidation potential, यानि E of oxidation potential बराबर, 0.0591 into pH, और pH बराबर भी है, 10, तो 0.059 into 10, यानि 0.59 volt, answer, सीधा-सीधा, क्योंकि oxidation reduction होता होता है, तो यह minus लगा होता है, question number 13 and 14, यह रहे आपके सामने, आपकी screen कर, यह kilo-joule में है, not joule, it is in kilo-joule, आईए, the hydrogen oxygen fuel cell दिया है, बिटा, 180 यह इतने पर, E not पूछ रहा है, कितना होगा, क्या पूछ रहा है, E not, और delta G दिया, फिर से वही formula, delta G equals to minus का NFE not, यह लगा, तो बताईए, delta G कितना दिया है, 240 into 10 to the power 3, ऐसा क्यों किया, ताकि joule में बदल सको, equals to, N, electron निकाली होगे हैं से, बिटा, H2 की oxidation state यहां 0 है, यहां प्लस 1 है, तो 2 की प्लस 2 होगई, यानि कितने electron होगे, 2 electron, तो N बराबर हो गया, 2, minus से minus कट जाएगे हैं, यह भी minus है, यह भी minus है, Faraday की value आपको पता है, 96,500 into E not, ठिक, तो अपके को E not निकालना है, तो what is your E not equals to, 240 into 10 to the power 3 divided by 2 into 96,500, इस से, इसे काट लिजे, लिजे, 96.5, अब आप इसे, solve कर लिजे, 240 upon 96 का, दुगना मतलब 180, 190 के करीबा आएगा, 140 upon 190, 1.3 के असपास आजएगा, ओहो, यह तो दो-दो अन्सोर आ सकते हैं, चलिए, अब solve कर लिजे, पहला आजएगा, कर लेंगे ना बिटा, बस calculation करना है, वाखी तो आप करी चुके, 1.24, आगे बढ़ते ही, question number 14, increase the voltage of cell, बताँ यह cell के लिए कैसे लिखेंगे, E of cell बदाब, E not of cell, minus 0.059 upon 2, into log, product में कौन है बिटा, copper ion, reactant में कौन है बिटा, यह है, अब ध्यान से देखिएगा, यह minus है, यह घटेगा, यदि तुमने copper को बढ़ाया, किसे, copper को बढ़ाया, तो इस में से ज़्यादा value, यानि E of cell, कम हो जाएगा, और तुमने silver को बढ़ाया, यह value कम होगी, तो यह value, E of cell, ज़्यादा हो जाएगा, यानि आप silver बढ़ाईए, या copper घटाईए, तो increase the dimension, बेकार है, यह भी बेकार है, increase the concentration, यह भी गलत है, decrease होता सही होता, increase the concentration, वह या इसे जितना बढ़ाऊगे, जितना इसे बढ़ाऊगे, उतनी ये value कम होगी, जितनी ये value कम होगी, यह आफसेल उतना ज़्यादा आएगा, किलियर है, आगे बढ़ जाएगा, question number 15 and question number 16, एक लीटर 1 M है, दो फेराडे पास कराई, बेकार का question है बिटा, एन आई प्लस 2 है, दो फेराडे पास करा दी, सारा निकल डिपॉजिट हो गया, निकल बचाई नहीं, जब बचाई नहीं तो 0, बचाई कहां बेटा, सारा डिपॉजिट हो गया ना, दो फेराडे से, तो निकल तो सारा डिपॉजिट हो गया, तो निकल सल्फेट से निकली गायब हो गया, निकली 0 हो गया, तो इसकी मोडरिटी 0, हנו दो फेराडी ऐलेक्र सीटी पास कराइग एक मूल और एक मूल का वेट होता है 73.5 वी तो 63.5 एक मूल का वेट हमेशा होता है ग्राम क्वेद क्वेट में हो रहा है कुश्चन नमर 17 कुश्चन नमर 18 आपकी स्क्रीन लेड स्टोरेज बैटरी को चार्ज कर रहे है रिचार्जिंग एक्विशन क्या होती है मैं लिग देता है trotzdem twice PBSO4 plus water चाहिए होता है editar recharge करने कले लिए इसलिये हमारी बैतरी में पानी डाला जाता है और यह बनाता है PB at cathode Pb O2 at anode और सात में मिलता है H2SO4 तो बताइं कैथोर्ड पर क्या हो रहा है Reduction हो रहा है पी बैटरी में Reduction also is what Pittsburghат Math observate हमेशे आद देखिए reduction ही होता है क्या थोड पर कुश्चन नबर 18 पर आते हैं कुश्चन नबर 18 चलिए cell बनाए आपके पास इस cell की reaction क्या होगी लिखके दिखा रहा हूँ cell की reaction होगी बेटा zinc reactant में होगा plus cu positive पॉस्टिव पॉस्टिव जो product बनेंगे बेटा वो क्या बनेंगे z n double positive प्लस क्या बनेगा c इसके लिए बताईए e of cell के ताव यह बराबर होगा e not of cell minus 0.059 upon 2 into log उपर कौन? z n plus 2 नीचे कौन? एक छोटा से काम करता हूँ मैं इसको और छोड़ा simplify कर देता हूँ तो e not of cell इसे plus कर देता हूँ इसे उपर कर देता हूँ यह गया 0.03 into log यह चला गया उपर co plus plus नीचे आ गया zinc plus plus अब simple सी बात है इसकी concentration जितनी बढ़ा होगे और इसकी concentration जितनी घटा होगे यह e of cell उतना बढ़ेगा क्योंकि यह तो constant है इतना जुड़ता चला जाएगा तो copper maximum होना चाहिए zinc minimum तो maximum copper होना चाहिए maximum यहाँ है और यहाँ है और minimum zinc का है यहाँ पर यानि इस वाले case में maximum e मिलेगा तो e3 की value सबसे ज़्यादा होगी और e3 की value ना यहाँ ज़्यादा ना यहाँ ज़्यादा यहाँ ज़्यादा तो सबसे ज़्यादा e3 होगा और कॉपर जितना कम जिंग जितना ज्यादा उतना E cell सबसे कम होगा तो सबसे कम E1 होगा E3 सबसे ज्यादा E1 सबसे कम बचा वाला बीच में आगे बढ़ते हैं कुश्चन नबर 920 आसान से सबाब कह रहा है Cr2O7 double minus को chromium plus 3 में चेंज के पता है यहां दो chromium है chromium के oxidation state है plus 6 यहां है ती दो तरीके हैं दो chromium के कित्ती हो गई charge plus 12 और यहां दो chromium के चार्ज कितना हो गया plus 6 तो plus 12 में plus 6 करने के लिए कितना जूड़ना पढ़ेगा 6 more electron यानी 6 फैराद तो अंसर हो गया 6 फैराद एक तरीका वो भी है आई इंटू जे माइनस के वाला यानिदे हमसे पूछा जाए कि number of फैरादे तो यह बराबर होते हैं compound के moles moles multiplied by i into j minus k i क्या होता है index ज्यादा कम अधर को index ज्यादा कम का मतलब क्या है इसके mole कितने दिया है एक ठीक अब दिखना है यह 6 है यह 3 है ठीक इंडेक्स यह रहा इसे index कहते हैं जो number होता है दो हो गया ज्यादा किता है 6 कम किता है 3 6 minus 3 3 into 2 बराबर 6 यही फैरादे the metal that cannot be obtained by electrolysis of aqueous solution कौन deposit नहीं होता था याद करी हम इलेक्ट्रो में पढ़ा था लिक बे सर का न मग अल मन यहां तक के कभी भी deposit नहीं होते calcium इनी में आता है तो calcium के solution से आप इसे कभी भी discharge या deposit नहीं कर पाएंगे यह रहा last question number 21 कह रहा है oxidation एक mole water लिया क्या बनेगा h2 प्लस हाफ हो तो बताए कित्ती electricity पास करनी पड़ेगी दो फैराडे क्योंकि यहां दो more electron को यहां भी सिखाता हूं hydrogen से सिखा रहा हूं hydrogen के oxidation state यहां plus one यहां zero कैसे करते हैं बता मोल ठीक मोल कित्ता है water का एक into i index hydrogen का 2 into ज्यादा माइनस कम यह ज्यादा यह कम एक माइनस जीरो पड़ावर कित्ता आ गया है इतने कूलाम आया तो इसे लिख सकते हैं वन पॉइंट नाइन थ्री इंटू टैन टू दी पावर फाइव लीजिए यह था 2021 क्लास 12 की chemical kinetics and electrochemistry अगली क्लास में 11 के दो चैप्टर के साथ फिर से हम लोग हाजिर हो जाएंगे और हम पढ़ेंगे बीटा atomic structure and chemical bonding के 2021 सिरीज के questions आज के वल यहां तक thank you शुक्रिया धन्यबाद क्लास 20 की शिכज के वל बी शु कि यह स करे लिश हुग है कि मुटनों भी छो जिए कि की कि हम अगेäं बनीeg 안úa में चुक आरा भी के ऑनरे कि में पाना थाएНगी कि मुक्पिंग का दो लिए, ग freshlyस़् यहां बना भी चारा धू Waiting